आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मश्रूम के फायदे जी हाँ मश्रूम सेहत के लिए बहुत फायदे मन होती है इसके सेवन से हम कई पीमारियों से बच सकते हैं बात चाहे इम्यूनिटी बढ़ाने की हो या फिर वजन को कंट्रोल करने की मश्रूम हर जगे काम आती है मश्रूम में कई ऐसे जरूरी पोशक तत्व मचूद होते हैं जिनकी शरीर को बहुत आवशकता होती है साथ ही ये फाइबर का भी एक अच्छा माध्यम है हेल्थ कॉंशेस लोगों के लिए ये अच्छा होता है क्योंकि इसमें कैलरीज ज़्यादा नहीं होती मश्रूम में बहुत सारे पोशक तत्व पाये जाते है मश्रूम में कई महत्तपुर्ण, खनीच और विटमिन पाये जाते है इनमें विटमिन B, D, पोटेशियम, कोपर, आइरन और सेलेनियम की मात्रा प्रयाप्त होती है इसके अलावा मश्रूम में कुलाई नाम का एक खास पोशक तत्व पाया जाता है जो मार्श पेशियों की सक्रियता और यादाश बरकरार रखने में बेहत फायदे मन रहता है मश्रूम से सिहत को बहुत सारे फायदे मिलते हैं हडियों को मजबूती मिलती है डाइट एक्सपर्ट्स का कहना है कि मश्रूम में भरपूर मात्रा में वितमिन D, कैल्शियम और फास्पोरस पाया जाता है इसी वज़ा से ये हडियों के लिए बहुत फायदे मन होता है इसलिए इसे नियमित तोर पर अपनी डाइट में शामिल करें वजन कम करने में कालगर जो लोग वजन कम करना चाहते हैं वे इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि मश्रूम में कैलरी बहुत कम होती है इसे खाने से पेट भरा रहता है और जल्दी भूक नहीं लगती जिससे आप जंक फूर और ओवरीटिंग से बच जाते हैं एनीमिया के खत्रे को कम करती है मश्रूम में आयरन भरपूर मातरा में होता है प्रियाप्त मातरा में इसके सेवन से एनीमिया के खत्रे को कम किया जा सकता है इसके अलावा मश्रूम में दमा और मधुमिया जैसी बीमारियों से लड़ने की भी शमता होती है रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ाती है मश्रूम में मौजूद तत्व रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाती है इससे सर्दी जुकाम जैसी बीमारिया जल्दी जल्दी नहीं होती मश्रूम में मौझूद सेलेनियम इम्यून सिस्टम के रिस्पोंस को बहतर करता है मश्रूम का सेवन करना कैसे चाहिए? मश्रूम की सब्ची बना कर आप खा सकते हैं ध्यान रहे कि इसे पकाते समय आप हमेशा अच्छी क्वालिडी के तेल और मखन का इस्तिमाल करें अगर आपको अंडा पसंद है तो अंडे की साथ मश्रूम बना सकते हैं इसके लिए आप अंडे के साथ मश्रूम को छोटे छोटे पीस में काट कर भून सकते हैं आप इसका इस्तिमाल किसी भी व्यंचन में मिला कर सकते हैं जैसे मटर मश्रूम, आलू मश्रूम आदी आपको किसी भी सबजी की दुकान में यह मिल जाएंगी दोस्तों मश्रूम को आपको अपने डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए यह आपकी शारीरिक और मासिक विकास में बहतर है आपको कैसी लगी है जानकारी आप हमें कमेंट करके जरूर बत वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करने